नमस्कार प्रिय दर्शकों, हाजिर हूं मैं एक नवंबर दो हज़ार तेईस आज आपके पूरे दिन का हाल लेकर, यानी dainik rashifal लेकर। वार के स्वामी बुधदेव को नमन कर चलिए राशिफल का एक कार्यक्रम प्रारंभ करते हैं। बात करेंगे सबसे पहले आज के panchang की। आज बुधवार है, कार्तिक मास कृष्ण पक्ष की आज चतुर्थी तिथि है, जो रात्रि नौ बजकर के उन्नीस मिनट तक है और इसके पश्चात पंचमी है। मृगशिरा नक्षत्र है, परिघ योग बवकरण है। बात होगी panchang की। चंद्रमा आज वृषभ राशि में शाम चार बजकर के बारह मिनट तक और इसके पश्चात मिथुन राशि में प्रवेश कर जाएंगे और राहुकाल दोपहर बारह बजे से दोपहर एक बजकर के तीस मिनट तक का होगा। जैसा कि आप सभी जानते हैं, कोई भी नया और शुभ कार्य राहुकाल में प्रारंभ नहीं करना चाहिए। प्रिय दर्शकों, आज पूरे दिन सर्वार्थ सिद्धि योग है। आप जानते हैं, कोई भी कार्य सर्वार्थ सिद्धि योग में प्रारंभ किया जाए वो कार्य शीघ्र ही सिद्धि प्रदायक हो जाता है। और आज संकष्टी श्री गणेश चतुर्थी व्रत है और आज करवा चौथ भी है। प्रिय दर्शकों, आज दिव्य महाप्रयोग में जो दिव्य ज्ञानवर्धक जानकारी मैं आपको देने वाला हूं वो देवगुरु बृहस्पति से संबंधित है। तो दिव्य महाप्रयोग की बात करेंगे, लेकिन उससे पूर्व बात कर लेते हैं ग्रह स्थितियों की। गुरु वक्र अवस्था में मेष राशि में संचरण कर रहे हैं, तो वहीं चंद्रमा का संचरण वृषभ में जारी है। शुक्र सिंह में है तो वहीं केतु कन्या में। सूर्य, बुध और मंगल ये तीन ग्रह युति बनाकर तुला राशि में संचरण कर रहे हैं। शनिदेव कुंभ राशि में वक्र अवस्था में और राहु का संचरण मीन में। ये है ग्रह स्थिति। प्रिय दर्शकों, गोचर कुंडली में आज चंद्रमा मंगल के नक्षत्र में है पूरे दिन, तो बुधवार सौम्यवार है ये, और मंगल उग्र ग्रह है, क्रूर ग्रह है।
तो मंगल के नक्षत्र में संचरण कर रही चंद्रमा आपको किस तरह से प्रभावित करने वाले हैं, बाकी की ग्रह स्थितियां आपको किस तरह से प्रभावित करने वाली हैं, कौन सी राशियां हैं जिनके लिए आज का दिन बेहद खास सिद्ध होने वाला है और कौन सी राशियां हैं जिन्हें बेहद सचेत रहने की आवश्यकता है, कौन सी राशियां हैं जिन्हें अपने सभी नए कार्य आज प्रारंभ कर लेने चाहिए और कौन सी राशियां हैं जिन्हें अपने नए कार्य प्रारंभ करने से आज बचना चाहिए। मेष से लेकर मीन राशि पर्यंत प्रत्येक राशि के जातकों के लिए आपके राशि के अनुसार कौन सा वो विशेष उपाय है जिसे करके आप आज इस दिन को श्रेष्ठ बना सकते हैं। इन सभी विषयों की चर्चा आगे हम राशिफल में करेंगे। तो यह है ग्रह स्थिति। इन्हीं ग्रह स्थितियों के आधार पर आज मैंने आपके पूरे दिन का हाल तैयार किया है, dainik rashifal तैयार किया है। वो नए दर्शक जो मेरे इस राशिफल के कार्यक्रम को आज पहली बार देख रहे हैं उनके लिए बता दूं, यह राशिफल आपके जन्म राशि के आधार पर है, यानी आपकी जन्म कुंडली में चंद्रमा जिस राशि में बैठे हैं वही आपकी जन्म राशि है। अगर आप अपने जन्म राशि के बारे में नहीं जानते तो फिर आप अपने प्रचलित नाम राशि के आधार पर इस राशिफल को देख सकते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं मुहूर्त की। छह नवंबर दिन सोमवार, आश्लेषा नक्षत्र और रिक्ता तिथि होने के कारण उस दिन कोई भी मुहूर्त नहीं है। दिव्य महाप्रयोग की ओर आपको लेकर के चलूं, लेकिन उससे पूर्व एक जानकारी आपको देना चाहता हूं। प्रिय दर्शकों, बीते चंद्र ग्रहण की रात्रि को मैं, मेरे जो दर्शक हैं, जो मुझसे जुड़े लोग हैं, आपके शुभता की कामना हेतु, आपके व्यापार में वृद्धि हेतु, आपके जीवन में सुख समृद्धि हेतु मैंने ब्राह्मणों के द्वारा व्यापार वर्धक भाग्योदयकारी विषा यंत्र का निर्माण किया है। प्रिय दर्शकों, वैसे तो ग्रहण की रात्रि यंत्र निर्माण कर लेने से ही वो यंत्र सिद्ध हो जाता है, लेकिन आपके लिए मैं इसमें अभी कुछ और करने वाला हूं, यानी ये यंत्र अभी ही आपको प्राप्त नहीं होगा। इस यंत्र को दीपावली के समय, यानी जो त्रिदिवसीय होमात्मक यज्ञ होगा, उसी यज्ञ में पुनः, चूंकि इसमें व्यापार वृद्धि का भी के लिए भी है, सो मां लक्ष्मी की कृपा विशेष रूप से मिले आपको, तीनों दिन यंत्रों को सिद्ध किया जाएगा और इसके पश्चात चांदी की ताबीज में भर के इसे मैं आप तक पहुंचाने वाला हूं। प्रिय दर्शकों, आप कल्पना नहीं कर सकते, इसके लिए मैंने एक बेहद मामूली कीमत रखी हुई है। वैसे तो अब देखा जाए तो जिन ब्राह्मणों ने रात्रि में बैठ, मैं अपनी बात नहीं कर रहा हूं कि मैं मेरी देखरेख में मेरे द्वारा बताया यंत्र था, क्योंकि मैं हमेशा से कहा करता हूं कि भाई साधना जब आपको मैं बताता हूं तो बिना खुद किए आपको मैं बताऊंगा भी तो आपको थोड़ी समझ में आएगा और आप थोड़ी मान लेंगे। तो मैं तो अपनी जो भी कर सकता था वो कर रहा था, लेकिन मेरे दिशा निर्देश में ये यंत्र निर्मित किए गए हैं और रात्रि में, उस समय मध्यरात्रि में एक बजकर के पांच मिनट से जब ग्रहण प्रारंभ हुआ और जब ग्रहण का मोक्ष हुआ तब तक बड़ी संख्या में यंत्र निर्माण कर लिए गए हैं। अब तीन दिन इसका पूजन होगा और इसके पश्चात आप पहले ही अपना नाम और गोत्र बता दें ताकि आपके नाम और गोत्र से इस यंत्र को आपके लिए अभिमंत्रित करके और पुनः आप तक पहुंचाने का प्रयत्न किया जाए। ये यंत्र निसंदेह चूंकि एक बेहद शुद्ध समय में निर्मित किया गया है, बेहद सिद्ध समय में इसकी साधना होगी, फलतः ये आपके लिए सिद्धि प्रदायक, सफलता और लाभ प्रदायक सिद्ध होने वाला है। तो आप जब भी इस यंत्र की चाहत जिनको हो, ये व्यापार वर्धक भाग्योदयकारी वीसा यंत्र, आप मेरे कार्यालय में एक बार फोन अवश्य कर लें। बेहद मामूली कीमत, आपने, मैं फिर दोहरा देता हूं, कल्पना भी न की होगी। अगर आप यंत्र की कीमत समझते हैं तो आपने कल्पना भी न की होगी। एक और बात, यदि आपकी रुचि ज्योतिष में है, यदि आप ज्योतिष सीखना चाहते हैं, औरों के लिए नहीं, अपने लिए, अपने घर परिवार के सदस्यों के लिए, आप ज्योतिष में तनिक भी रुचि रखते हैं, तो मैं आपके लिए एक ही बात कहना चाहता हूं। देखिए, यहां एक प्लेलिस्ट है, इस प्लेलिस्ट पर आप जाइए और इसके सभी वीडियोस देख डालिए। आप कहीं से भी डिग्री ले लीजिए, मैं आपको डिग्री नहीं देने वाला, लेकिन मैं ये दावा करने वाला हूं कि आप इस प्लेलिस्ट को पूरी तरह देख लीजिए। आपको ज्योतिष कहीं और जाकर के सीखने तक की आवश्यकता नहीं, ये मेरा दावा है। आप बस सारे वीडियोस देख डालिए जितना समय आपको मिले। और एक बात आपको बता दूं, तनिक भी आपकी ज्योतिष में रुचि होगी तो विश्वास मानिए ये वीडियोस आपको अपनी ओर आकृष्ट करेंगे और जैसे मूवी आप देखते हैं वैसे आपको ये आनंद देंगे और आप ज्योतिष को भली भांति समझ लेंगे। तो मैं आपसे पुनः एक बार कहूंगा, जो प्लेलिस्ट अभी मैंने लिंक दिया है उस पर अवश्य जाइए और उसके सारे वीडियोस देख लीजिए, ज्योतिष आपको समझ में आ जाएगा। या यूं कह लीजिए कि आप अस्सी प्रतिशत मेरा दावा है ज्योतिषी बन जाएंगे उस प्लेलिस्ट को देख लेने भर मात्र से। चलिए चलते हैं दिव्य महाप्रयोग की ओर। बीते दिनों मैंने केतु के बारे में एक सूत्र आपको समझाया था, पुनः आज देवगुरु बृहस्पति के बारे में आपको समझाता हूं। भूल कर भी ना करें ये भूल, यदि देवगुरु बृहस्पति आपकी कुंडली के इन भावों में, किन किन भावों में, तो नोट करिए, लग्न, पंचम अथवा नवम में यदि आपकी जन्म कुंडली में देवगुरु बृहस्पति हैं और आपकी आदत है कि आप देवगुरु, देव की, देवता की, गुरु की, ब्राह्मण की, धर्म, मंदिर इत्यादि की निंदा करते हैं, अपमान करते हैं, इनके लिए अभद्र भाषा का प्रयोग करते हैं और इसी को करने से आपकी विद्वत्ता और बुद्धिमत्ता सिद्ध हो रही है, तो ये जान लीजिए देवगुरु बृहस्पति का इन भावों में होना इस बात की सूचना है कि पूर्वजन्म में आपने कोई विशेष श्रेष्ठ कर्म किए हैं, पुण्य कार्य किए हैं और आपको जो जन्म मिला है अब आगे अपने परलोक को और ठीक करने के लिए और श्रेष्ठ कर्म करने के लिए आपको भेजा गया है। और अगर आप ऐसी गलती कर रहे हैं तो समझ लीजिए आपका सुकृत शीघ्र ही नष्ट होने वाला है। और आप इसके लिए जो इसका दुष्परिणाम निकलने वाला है, इसके लिए आपको दूसरा जन्म नहीं लेना, इसी जन्म में इसका प्रभाव मिलेगा। और क्या मिलेगा मैं बताता हूं। वहीं जन्म कुंडली में चतुर्थ में यदि देवगुरु हैं और आप अपने कुल देवता और अपने पितरों का सम्मान नहीं करते हैं, उनकी भक्ति उनकी आराधना नहीं करते हैं, वैसे तो ये सबको करना चाहिए, पर मैं चतुर्थ वाले गुरु वालों, जिनके चतुर्थ में गुरु हैं उनके लिए विशेष कह रहा हूं। जिनकी कुंडली के सप्तम में गुरु हैं और वो पर स्त्री गमन की बुरी आदत से ग्रसित हैं, और जिनके दसम में गुरु हैं और आप अपने अहंकार के वशीभूत किसी को समझते नहीं हैं, किसी का सम्मान नहीं करते, माता पिता बाकियों का अपमान करते रहते हैं, हो सकता है आपके चार दोस्त आपको ऐसे मिल जाएं जो आपके इस कार्य की वाहवाही करें, आपकी प्रशंसा करें, वाह कमाल है, बहुत बढ़िया। पर ये तय जानिए, ऐसा करके आप अपने देव गुरु बृहस्पति को खराब कर रहे हैं। कुंडली के केंद्र के चार भाव और त्रिकोण के दो भाव, इन छह भावों में देवगुरु हैं तो आप इतना जान लीजिए कि निसंदेह पूर्वजन्म के किसी विशेष श्रेष्ठ पुण्य कर्म के फलीभूत आपको गुरु यहां पर प्राप्त हुए हैं। और ये इस बात की सूचना दे रहे हैं कि जीवन में आपके लिए सब कुछ बड़ा ही सहज सरल होने वाला है। पर अगर आप अपने गुरु को खराब कर रहे हैं तो दंड भोगने के लिए कहीं और नहीं जाना, इसी जन्म में मिलने वाला है। और वो किसको मिलेगा? देखते ही देखते आपकी पीढ़ियों को भुगतना पड़ेगा। विश्वास मानिए, गुरु के खराब होने से आने वाली पीढ़ियां बर्बाद हो जाती हैं। चाहे वो बच्चे ना होना, घर में मांगलिक कृत्य होना, ऊंचाई, धन संपन्नता, सुख, जीवन से एक जो आशा है, ये आशा उत्पन्न करते हैं देवगुरु बृहस्पति। उस आशा को समाप्त करके शनि का प्रभाव बढ़ता है और जीवन पर केवल और केवल उदासीनता की छाप लग जाती है। मैं फिर दोहरा दूं कि अगर इन चीजों को करने से ही आपकी विद्वत्ता सिद्ध होती है तो विश्वास मानिए ये विद्वत्ता और बुद्धिमत्ता आपके किसी काम की नहीं। इसका दंड मिल जाएगा और फिर आप हो सकता है करके निकल जाएं, लेकिन आपकी पीढ़ियां भुगतती रहेंगी। ऐसा मत करिए, अपने गुरु को खराब बिल्कुल मत करिए। और अगर ये गलती कर रहे हैं तो अभी से छोड़ दीजिए, अभी भी कुछ नहीं बिगड़ा, ठीक किया जा सकता है। चलिए चलते हैं राशिफल की ओर। बात करेंगे राशियों के क्रम में पहली राशि।
मेष राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है? गोचर कुंडली में चंद्रमा आपकी राशि से आज द्वितीय भाव में है और ये चंद्रमा मंगल के ही नक्षत्र में होने के कारण दिन आपका बड़ा ही अनुकूल है, परंतु रिश्तों में परेशानी, अनबन की स्थिति अवश्य उत्पन्न आप कर लेंगे अपनी वाणी के कारण। कम बोलिए, आज बोलना आपके हित में नहीं है, सुनना आपके हित में है। आज दिन ऐसा है कि एक के बाद एक नई चुनौतियां आपके सम्मुख उत्पन्न होने वाली हैं, पर मेरी राय है सुनिए, बोलिए मत। गणेश जी के मंदिर में जाइए प्रातःकाल और कपूर से उनकी आरती भी करिए और कपूर का दान भी कराइए। ये आपके लिए बड़ा हितकर रहेगा उपाय। यूं समझ लीजिए आपके लिए प्रयोग ही सफलतादायी सिद्ध होने वाला है और वाणी से उत्पन्न हो रही परेशानियां भी इस प्रयोग से दूर हो जाएंगी। व्यापारियों की बात करूं तो दिन बढ़िया रहने वाला है। व्यापार व्यापार में सफलता मिलेगी, परंतु जोश में आकर के होश मत गवाइए। किसी के लिए अभद्र भाषा का प्रयोग मत करिए। दाम्पत्य जीवन में भी कहीं कोई गलत फहमी है तो बातचीत करके उसे दूर करने का प्रयत्न करिए। प्रेम संबंध के दृष्टिकोण से दिन को अनुकूल कहूंगा। विद्यार्थियों के लिए समय थोड़ा नकारात्मक दिखाई पड़ रहा है और बात अगर आपके स्वास्थ्य की करें तो स्वास्थ्य को लेकर के चिंता रहेगी। पिता के स्वास्थ्य का भी ख्याल रखिएगा। लकी अंक आपके लिए आज पांच, लकी कलर आपके लिए आज पिंक है। आज का दिव्य महाप्रयोग कर लीजिए, निवेश कर सकते हैं। साथ ही साथ मद्यपान, मांसाहार से दूरी बना करके रखिएगा। वृषभ के जातकों की यदि हम बात करें तो गोचर कुंडली की स्थिति न तो बहुत अच्छी है न बहुत मैं इसको खराब कहूंगा। आज फिफ्टी फिफ्टी है। आज व्यय कारक स्थिति आपके लिए पूरे दिन उत्पन्न होने वाली है। हालांकि सफलता के दृष्टिकोण से दिन को मैं बहुत अच्छा नहीं तो खराब भी नहीं कहूंगा, इसे भी मैं फिफ्टी फिफ्टी कहूंगा। बस इतना समझ लीजिए कि आपको अपना जो व्यवहार है वो सकारात्मक और सहयोगात्मक बना करके रखना है। गणेश जी के मंदिर में जाइए और गणेश जी को आज सभी वृषभ राशि के जातक हो सके तो गुड़ के लड्डू अगर उपलब्ध हो, नहीं उपलब्ध है तो गुड़, या तो गुड़ के लड्डू मिल जाए, नहीं है तो गुड़ का भोग लगाइए। नई नौकरी का यदि प्रस्ताव मिला है या कहीं इंटरव्यू इत्यादि देने के लिए जा रहे हैं तो आज ये प्रयोग आपके लिए हितकर सिद्ध होगा। आपके आत्मविश्वास में वृद्धि होगी। व्यापारियों की बात करूं तो कोई नया व्यापार शुरू करने की सोच रहे हैं तो जरा सचेत रहिए, समस्याएं आएंगी, अड़चने और बाधाएं भी उत्पन्न होने वाली हैं। हालांकि ये प्रयोग करिए, राहत मिलेगी। झूठ नहीं बोलना। जीवन साथी का सम्मान करिए। जितनी भी गृहिणियां हैं वृषभ राशि की, आज वो विशेष रूप से इस बात का ध्यान रखें। आज गृह कलह की संभावना प्रबल है। विद्यार्थियों को मन लगाना होगा, पढ़ाई से मन भटकेगा इधर उधर की चीजों में। आज आपकी एनर्जी इधर उधर की चीजों में लगने वाली है और आंखों का ख्याल विशेष रूप से रखिएगा। लकी अंक एक है आपके लिए, लकी कलर आपके लिए आज हरा है। निवेश ना करें।
मिथुन के जातकों की यदि बात करें तो निवेश आपको भी नहीं करना। गोचर कुंडली की स्थिति कोई बहुत ज्यादा आपके पक्ष में नहीं है। पारिवारिक जीवन में कलह और परेशानी की स्थिति दिखाई पड़ रही है। मंगल के नक्षत्र में संचरण कर रही चंद्रमा आपको मानसिक रूप से परेशान करने वाले हैं। आज प्रातःकाल ही गणेश जी के मंदिर में जाकर के गणेश जी के मंदिर की प्रदक्षिणा करिए और शहद की शीशी दान कराइए, इससे लाभ होगा। और कार्यस्थल पर अगर उच्चाधिकारी आपसे नाराज हैं तो उनकी सहानुभूति आपको प्राप्त होगी। भाग्य का साथ नहीं मिल रहा था तो भाग्य का साथ मिलने लगेगा। कोर्ट कचहरी में यदि कहीं कोई मसला है तो वहां पर आपका पक्ष इस प्रयोग से मजबूत होगा, पर किसी को धन उधार न दें। प्रेमियों के लिए भी आज का दिन प्रतिकूल दिखाई पड़ रहा है, प्यार का इजहार न करें। दाम्पत्य जीवन भी कोई बहुत सुखद नहीं है। तो वहीं विद्यार्थियों की बात करूं तो मेहनत के अनुकूल सफलता प्राप्त होते नहीं दिखाई पड़ रही। कुल मिलाकर के देखें तो मिथुन के जातकों के लिए दिन बढ़िया नहीं है। नींद की कमी, मानसिक अशांति और बेचैनी की स्थिति दिखाई पड़ रही है। लकी अंक आपके लिए दो, लकी कलर आपके लिए आज पर्पल। निवेश आपको नहीं करना है। बात कर्क की कर लेते हैं। भाग्य आपके साथ है। दिन जबरदस्त, सोचे हुए सभी कार्य एक एक करके पूर्ण होते दिखाई पड़ रहे हैं। यूं समझ लीजिए कि आज का दिन जैसे आपके लिए ही बनाया गया है। हर क्षेत्र में लाभ की स्थिति दिखाई पड़ रही है। आज भगवान गजानन को चतुर्थी है, उनके मंदिर में जाइए और लाल चंदन उनको अर्पित करिए। वहीं उनके माथ हाथ पैर के तले लगा करके चरण से और फिर अपने माथे में भी लगा लीजिएगा। हर क्षेत्र में प्रगति मिलने लगेगी, चाहे आप किसी भी फील्ड के हैं। विद्यार्थियों को तो ये प्रयोग अवश्य कर लेना चाहिए। कार्यस्थल पर आपका दिन बहुत बढ़िया हो जाएगा, लोग आपके लिए मददगार साबित होंगे और यूं समझ लीजिए कि भाग्य के सहारे सारे काम बनेंगे। अचल संपत्ति से संबंधित कार्यों में जिनको भी बाधा आ रही है, आज गणेश जी के मंदिर में जाकर के लाल चंदन गणेश जी को अवश्य अर्पित करें, दिन अनुकूल होगा। यात्रा आप कर सकते हैं, विवाद में नहीं पड़ना, वाणी पर नियंत्रण रखिएगा। कर्ज लेन देन के दृष्टिकोण से दिन ठीक है, जीवन साथी का सहयोग मिलेगा। विद्यार्थियों को तनाव से मुक्ति मिलेगी, स्वास्थ्य का प्रयोग करिए और कॉन्फिडेंस में आपके वृद्धि होगी। स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो स्वास्थ्य में कोई विशेष वैसे परेशानी तो नहीं है, थोड़ा आलस्य हो सकता है आपको, बाकी वैसे स्वास्थ्य खराब नहीं है। लकी अंक आपके लिए आज तीन, लकी कलर आपके लिए आज पीला है। निवेश अवश्य करिए। सिंह के जातकों की बात कर लेते हैं। आत्मविश्वास के दम पर आगे बढ़िए, भाग्य आपके साथ है। परेशानियां चाहे जैसी भी हों, आप उन्हें पार करने वाले हैं। बस यूं समझ लीजिए कि आज दिन श्रेष्ठ है, इस दिन का आपको लाभ उठाना है।
सात दिया जला लीजिए घी का और इसी से आज गणेश जी की आरती करिएगा। गणेश चतुर्थी है, भगवान गजानन की कृपा से हर कुछ श्रेष्ठ होगा। विशेष करके नौकरी पेशा लोग अवश्य करें। वो लोग जो किसी नई नौकरी में इंटरव्यू इत्यादि देने के लिए जा रहे हैं उनके लिए आज का ये प्रयोग बेहद आवश्यक है। वहीं जो व्यापारी वर्ग है, जो कहीं मीटिंग इत्यादि करने जा रहा है या उच्चाधिक सरकारी शासन प्रशासन से जुड़ा कोई आपको परेशानी आपको चल रही है और किसी सरकारी अधिकारी के पास जाने वाले हैं तो आज का प्रयोग प्रयोग अवश्य करके जाइएगा, सफलता आपको मिलेगी। यात्रा कर सकते हैं। कार्य क्षेत्र में यदि कोई बड़ा परिवर्तन करने की सोच रहे हैं तो वो भी कर सकते हैं। आज सिंह राशि की गृहिणियों को ये प्रयोग अवश्य करना चाहिए। विशेष करके अगर आप अपने बच्चे इत्यादि को लेकर के चिंतित हैं तो ये प्रयोग करिए, इससे आपको फायदा मिलेगा। नौकरी पेशा लोगों के लिए आज के दिन को मैं बहुत बढ़िया कहूंगा। यूं समझ लीजिए कार्यक्षेत्र में स्थिति आपके पक्ष में दिखाई पड़ रही है। हर तरह से दिन आपके लिए हित करने वाला है, आपके लिए हितकर है। कोई अच्छी खबर आपको मिलने वाली है। व्यापारियों के लिए भी आज के दिन को मैं बहुत बढ़िया कहूंगा। व्यापार में धनदायक है दिन। किसी करीबी मित्र से मदद मिल जाएगी। बस जरूरत से ज्यादा काम का बोझ नहीं लेना। दाम्पत्य सुखमय दिखाई पड़ रहा है। विद्यार्थियों को मानसिक तनाव से मुक्ति मिलेगी और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें कहीं कोई दिक्कत नहीं। लकी अंक पांच, लकी कलर आपके लिए सिंदूरी है। निवेश अवश्य करिए। कन्या के जातकों की यदि बात करें तो दिन साधारण व्यतीत होने वाला है। न बहुत अच्छा कहूंगा न खराब। भाग्य का साथ थोड़ा कम ही मिलेगा। हालांकि धन की स्थिति में कोई बहुत परेशानी नहीं दिखाई पड़ रही है। काम आपके बनेंगे। धन की स्थिति में और सुधार लाने के लिए आपको ज्यादा से ज्यादा प्रयत्न करना चाहिए। मिल रहे मौके का फायदा उठाना चाहिए। सभी कन्या राशि के जातकों को आज गणेश जी के मंदिर में जाकर के गणेश जी को दूर्वा की माला अर्पित करनी चाहिए और ज्यादा प्रेशर और टेंशन मत लीजिए, नहीं तो काम बनेगा नहीं वरन बिगड़ेगा। विद्यार्थियों को आज विशेष रूप से यह प्रयोग करना चाहिए ताकि शिक्षा में आ रही बाधा परेशानी दूर हो जाए। जो लोग बेरोजगार हैं उन्हें भी आज ये प्रयोग करके गणेश जी से प्रार्थना करनी चाहिए, आपको रोजगार दिलाएं, आपकी परेशानी दूर होगी, नौकरी का प्रस्ताव मिलेगा। व्यापारियों की बात करूं तो लेन देन में सावधानी बरतिए, दिन ठीक नहीं है। दूसरों की सुनी सुनाई बात में विश्वास मत करिए, दूसरों के काम में दखलंदाजी मत करिए। लव लाइफ के दृष्टिकोण से भी दिन कोई बहुत खास नहीं है। हालांकि दाम्पत्य जीवन कुछ हद तक ठीक है। जीवन साथी का साथ अगर मिल जाए तो परेशानियों से आप मुक्ति अवश्य पा सकते हैं। स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो सिर दर्द और मानसिक परेशानी आज आपको होगी। लकी अंक आपके लिए एक, लकी कलर आपके लिए आज ग्रे है। निवेश आप ना करें। तुला के जातकों की बात कर लेते हैं। आत्मविश्वास बनाए रखना होगा, जल्दबाजी से बचना होगा। आज दिन ठीक नहीं दिखाई पड़ रहा। गणेश जी के मंदिर में जाकर के आज शहद की शीशी दान कराइए। गणेश जी के मंदिर की तीन प्रदक्षिणा अवश्य कर लीजिएगा, इससे आपको थोड़ी राहत मिल जाएगी। और कार्यस्थल पर भी जरा शांत रहिएगा, आज चिंता, मानसिक परेशानी बनी रहेगी। जरूरत पड़ने पर सहयोग न मिल पाने के कारण भी आपके कार्य बाधित होते दिखाई पड़ रहे हैं। वहीं व्यापारियों की बात करूं तो दिन कोई बहुत खास नहीं है। किसी भी तरह के निवेश से आपको बचना है। किसी भी तरह की लापरवाही आज आपको बड़ा नुकसान कराने वाली है। आज भाग्य के भरोसे मत बैठिएगा। जो भी चाहिए, जो भी पाना है, जो भी करना है, पुरुषार्थ के बदौलत। जीवन साथी के साथ प्यार से पेश आइए। जीवन साथी के साथ कहीं घूमने जाने की सोच रहे हैं तो जा सकते हैं। बात यदि विद्यार्थियों की करें तो विद्यार्थियों को भी आलस्य महसूस होने वाला है, मन पढ़ाई से भागेगा और स्वास्थ्य को लेकर के भी आज चिंता रहेगी। यानी कुल मिलाकर के देखें तो तुला के जातकों के लिए दिन कोई बहुत खास नहीं है। लकी अंक दो, लकी कलर आपके लिए आज सफेद है। निवेश आपको नहीं करना। वृश्चिक के जातकों की बात की जाए तो दिन बहुत बढ़िया है, भाग्य आपके साथ है। सबसे मिलिए, मुस्कुरा करके मिलिए। धन संबंधी मामलों में यदि कहीं कोई परेशानी थी, कारोबार से जुड़ी कोई भी परेशानी थी, वो परेशानी दूर होने वाली है। आज सभी वृश्चिक राशि के जातक गणेश अथर्वशीर्ष का पाठ गणेश जी के मंदिर में जाकर के या गणेश जी की मूर्ति के सम्मुख बैठ करके करें, घी का दिया जला करके। और कारोबार से जुड़ी कोई भी परेशानी हो उसके लिए गणेश जी से प्रार्थना करें, आपकी परेशानी दूर होगी। कोई बड़ा फैसला करना चाहते हैं तो करिए, दिन अच्छा है। कार्यस्थल पर आपकी कोशिश सफल होने वाली है। वृश्चिक राशि की जो गृहिणियां हैं वो जरा सचेत रहें। हालांकि कोई महत्वपूर्ण बात अपने जीवन साथी से कहनी है तो आज आप कह सकती हैं गणेश जी की आराधना करने के पश्चात। व्यापारियों की बात करूं तो व्यापार में लाभ होने वाला है। कोई बड़ा निवेश करने की सोच रहे हैं तो कर सकते हैं। वाहन चलाते समय जरा सावधानी बरतिएगा और जो लोग अविवाहित हैं उन्हें विवाह का प्रस्ताव मिलने वाला है। यानी कुल मिलाकर के देखें तो वृश्चिक राशि के जातकों के लिए दिन उत्तम उत्तम है। आप इस दिन का लाभ उठाइए, अच्छा है दिन। विद्यार्थियों को भी मेहनत के अनुकूल सफलता मिलेगी, मन पढ़ाई में लगेगा। और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो स्वास्थ्य का कोई विशेष दिक्कत तो नहीं दिखता, फिर भी जीवन साथी के स्वास्थ्य का ख्याल रख लीजिएगा। और जिनको गले में दर्द इत्यादि की शिकायत रहती है वो अपने स्वास्थ्य का ख्याल रखें। लकी अंक आपके लिए आज नौ, लकी कलर आपके लिए आज क्रीम है। निवेश अवश्य करिए। धनु के जातकों के लिए भी आज का दिन बहुत बढ़िया है। बस ओवर कॉन्फिडेंस आपको ले डूबने वाला है, तो ओवर कॉन्फिडेंस पर नियंत्रण रखिए। शांत रहेंगे तो सफल होंगे। दिन अच्छा है, सो इसका लाभ उठाइए। आज केसर का तिलक गणेश जी को लगाइए और अपने माथे पर भी लगाइए। दिन अच्छा है, आपके बिगड़े काम भी बन जाएंगे। मेहनत से सफलता तो आपको मिलनी ही है। वैसे तो आप हर जगह पर निर्विवाद रूप से सफल होते दिखाई पड़ रहे हैं। कोई नया कार्य शुरू करने की सोच रहे हैं तो करिए।
वाहन जरा सावधानी से चलाइएगा, किसी को ऋण मत दीजिएगा। व्यापारियों के लिए दिन बहुत ही बढ़िया है, व्यापारिक सफलता मिलने वाली है। जो गृहिणियां हैं धनु राशि की, वो अपने स्वास्थ्य का ख्याल रखें और चोट चपेट की घटना न हो इस बात का विशेष रूप से ख्याल रखें। पैर फिसल जाने से भी चोट लग सकती है। व्यर्थ के व्यय से बचिए, व्यर्थ का व्यय, दिखावा, अहंकार, इससे आपको बचना चाहिए। लव लाइफ ठीक है, दाम्पत्य जीवन भी सुखद है, जीवन साथी से सम्मान प्यार मिलेगा। तो वहीं विद्यार्थियों की बात करूं तो जितने भी मैनेजमेंट फील्ड के विद्यार्थी हैं उनके लिए दिन खास दिखाई पड़ रहा है। और वहीं जो प्रतियोगी परीक्षा के विद्यार्थी हैं उन्हें भी आसानी से सफलता मिलने वाली है। लॉ फील्ड के विद्यार्थियों के लिए भी दिन बहुत बढ़िया है। यानी कुल मिलाकर के दिन धनुराशि के जातकों के लिए बढ़िया दिखाई पड़ रहा है। दिन का बस आनंद उठाइए। लकी अंक एक, लकी कलर आपके लिए आज ऑरेंज है। निवेश आप करिए। मकर के जातकों के लिए भी दिन सामान्यतया देखूं तो ठीक दिखाई पड़ रहा है। कोई बड़ा परिवर्तन करने की सोच रहे हैं तो जरूर करिए। हालांकि विचार में आज बदलाव बार बार उत्पन्न होंगे, उस पर आपको नियंत्रण रखना होगा और जो भी कार्य करिए मन लगा करके करिए। हालांकि धनलाभ में कहीं कोई कमी नहीं है। कार्यस्थल पर आपका दिन मैं बहुत बढ़िया बीतते दिख रहा हूं। विपरीत का भी आपको सहयोग मिलेगा। आज सभी मकर राशि के जातकों को मैं एक उपाय बताता हूं, आपके राशि के अनुसार करिए, इससे दिन आपका और बढ़िया हो जाएगा। संकट नाशन गणेश स्तोत्र का पाठ या श्रवण करिए और साथ ही साथ एक और काम आपको कर लेना है। कहीं भी गणेश जी का मंदिर हो तो गणेश जी के मंदिर में जाकर के आज कुछ द्रव्य दान कराइएगा, कुछ पैसा दे आइएगा। इससे परेशानियां दूर होंगी। और कार्य क्षेत्र में विशेष करके आप स्वतंत्र व्यापारी हैं और व्यापार में किसी भी तरह की परेशानी उत्पन्न हो रही है तो आज के इस प्रयोग प्रयोग से आपको सफलता मिल जाएगी। व्यापारियों को व्यापार में फायदा मिलने लगेगा। कुल मिलाकर के दिन और श्रेष्ठ हो जाएगा। जल्दबाजी में कोई फैसला मत लीजिएगा। जीवन साथी का सम्मान करिएगा। आज मकर राशि के गृहिणियों के लिए दिन बहुत बढ़िया है, तो वहीं विद्यार्थियों के लिए भी दिन बहुत बढ़िया। मेडिकल फील्ड के विद्यार्थियों को श्रेष्ठ परिणाम मिलता दिखाई पड़ रहा है और अगर वहीं आप लॉ फील्ड के विद्यार्थी हैं तब भी आपका दिन ठीक है। स्वास्थ्य को लेकर के कोई विशेष चिंता नहीं है, बस खान पान पर नियंत्रण रखिएगा। बहुत ज़्यादा मसालेदार और तीखा भोजन आज आपको नहीं करना चाहिए। लकी अंक दो, लकी कलर आपके लिए जामुनी है। निवेश आप करें। कुंभ के जातक निवेश ना करें। दिन साधारण है, थोड़ी चिंता रहेगी। क्रोध पर नियंत्रण बेहद आवश्यक है, अन्यथा चाहे वो पारिवारिक जीवन हो या पेशेवर, दोनों में ही मुसीबतों का सामना आपको करना पड़ेगा। सो संतुलन बिठा करके चलिए, क्रोध पर नियंत्रण रखिए, लोगों से प्यार और प्रेम से पेश आइए, दिन खुशियों से भर जाएगा। और साथ ही साथ गणेश जी के मंदिर में जाइए, गणेश जी के मंदिर की आज तीन प्रदक्षिणा करिए और साथ ही साथ लाल पुष्प की माला गणेश जी को अर्पित करिए, सफलता आपको मिलेगी। कार्यक्षेत्र में कोई बड़ी जिम्मेदारी, कोई बड़ी उपलब्धि आपको प्राप्त होने वाली है।
परिवार का पूरा पूरा सहयोग और समर्थन मिलने लगेगा आज के इस प्रयोग प्रयोग से। वहीं कार्यक्षेत्र में भी बदलाव होगा। कारोबारियों की बात करूं तो कारोबार में व्यस्तता रहेगी, लाभ होगा, पर बिना सोचे समझे हर बात में बोलना, टीका टिप्पणी करना ये ठीक नहीं होगा। प्रेम संबंध के मामले में सावधानी जरूरी है। प्यार का इजहार आज आपको मुसीबत में डालेगा, सो प्यार का इजहार ना करें। और विद्यार्थियों की बात करूं तो आपको सफलता मिलेगी, और ज़्यादा आपको मेहनत करने की आवश्यकता है, खूब मेहनत करिए। और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो स्वास्थ्य में थोड़ी परेशानी, जोड़ों के दर्द से आज आपको थोड़ी परेशानी हो सकती है। लकी अंक एक, लकी कलर आपके लिए आज कत्थई है और निवेश आप ना करें। तो बात यदि मीन के जातकों की कर ली जाए तो भाग्य आपके साथ है, धैर्य और संयम के साथ बस आगे बढ़ जाना है, आपको सफलता मिलेगी। जो भी कार्य आप हाथ में लेते हैं समझ लीजिए आपको उसमें सफलता मिलने वाली है। मंगल के नक्षत्र में संचरण कर रहे चंद्रमा हर तरह से आपको सफल बनाएंगे। बाकी की ग्रह स्थितियां भी आपके लिए सहयोगी होंगी, बस पूरी पारदर्शिता के साथ आपको काम करना है। जो भी बड़ा फैसला करिए, जो आपके भरोसेमंद लोग हैं, जो आपके बड़े बुजुर्ग हैं, उनसे सलाह लेकर के करिए, ज्यादा अच्छा रहेगा। आज सभी मीन राशि के जातक गणेश जी के मंदिर में जाएं और गणेश जी की आरती घी के दिए से अवश्य करें और साथ ही साथ उनके मंदिर की तीन प्रदक्षिणा भी करें। समझ लीजिए कि इतने प्रयोग से कार्यक्षेत्र में आपको सफलता मिलने लगेगी। कार्यक्षेत्र में यदि कहीं कोई बाधा अड़चन उपस्थित थी वो दूर होगी। काम से जी नहीं चुराना। पिता के साथ संबंध को और मधुर बनाने की कोशिश करिए। यदि कोई उलझन है तो उसे सुलझाने की कोशिश करिए। व्यापारियों की बात करूं तो व्यापार में आपको सफलता मिलेगी। कोई बड़ा निवेश करने की सोच रहे हैं तो निवेश कर सकते हैं। हाँ, कोई भी बड़ा निवेश जल्दबाजी में न करें, अच्छे से विचार करके करें। निवेश करने के लिए दिन ठीक है। धन संबंधी मामलों में कहीं कोई चिंता नहीं, जीवन साथी का सहयोग प्राप्त होगा। प्रेमियों के लिए भी दिन बहुत बढ़िया है, प्रेम संबंध में मजबूती आएगी। गृहिणियों के लिए भी दिन बढ़िया है। बाकी अगर देखा जाए तो विशेष करके वो गृहिणियां जो वर्किंग नहीं, अगर कहीं किसी रिश्तेदार इत्यादि के यहाँ जाना चाहती हैं तो जा सकती हैं। और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो स्वास्थ्य में पेट दर्द से अगर आप परेशान हैं तो जरा खान पान पर विशेष रूप से ध्यान दीजिएगा। लकी अंक एक और लकी कलर आपके लिए नेवी ब्लू है। निवेश अवश्य करिए। तो प्रिय दर्शकों, ये था मेष से लेकर के मीन राशि पर्यंत प्रत्येक राशि के जातकों के लिए आज आपके पूरे दिन का हाल। अभी के लिए बस इतना ही। इजाजत दीजिए, पुनः मुलाकात होगी। तब तक के लिए नमस्कार।